नमस्ते साथियों, फिर से स्वागत है आपका। साथियों, हम में से शायद ही कोई ऐसा होगा जिसे लहसुन का पता नहीं होगा, लेकिन हमारा दावा है कि सच में आपको इस लहसुन के बारे में पता ही नहीं होगा जिसके बारे में आज हम बात करने वाले हैं। हमारी रसोइयों में मौजूद रहने वाला जो लहसुन है उससे भी सात आठ गुना ज्यादा फायदेमंद है वो लहसुन जिसके बारे में आप शायद नहीं जानते थे। जी हाँ साथियों, ये लहसुन है पहाड़ी लहसुन, जिसे कश्मीरी लहसुन, क्लोव गार्लिक या सिंगल क्लोव गार्लिक के नाम से भी जाना जाता है। क्या आपने कभी एक कली वाले छोटे आकार का लहसुन देखा है? ये आम तौर पर हमारे घरों में इस्तेमाल होने वाले लहसुन से आकार में छोटा और गहरे रंग का होता है। यह लहसुन अनगिनत गुणों से युक्त माना जाता है। इस कश्मीरी लहसुन में सिर्फ एक ही कली होती है, इसीलिए इसे सिंगल क्लोव गार्लिक भी कहा जाता है। हिमालय की पहाड़ियों में उगने वाला यह लहसुन हमारे शरीर से कई बीमारियों को दूर करने की ताकत भी रखता है। इसको खाने से हमें हमारे शरीर की कई बीमारियों को दूर करने में भी फायदा मिलता है। हिमालयन लहसुन को कश्मीरी लहसुन, जम्मू लहसुन, पोथी लहसुन के नाम से भी जाना जाता है। इसकी कटाई वसंत के मौसम में होती है। आइए जानते हैं कि यह लहसुन हमारी सेहत के लिए इतना फायदेमंद क्यों है। साथियों, कश्मीरी लहसुन में लिन और एलिनेज एंजाइम जैसे तत्व मौजूद होते हैं जो हमारे शरीर के लिए बहुत फायदेमंद माने जाते हैं। अगर कश्मीरी लहसुन के गुणों की बात करें तो इसमें एंटी इंफ्लेमेटरी, एंटीऑक्सीडेंट और एंटीबैक्टीरियल गुण पाए जाते हैं जो शरीर की कई समस्याओं को दूर करने में उपयोगी होते हैं। इसमें मौजूद गुण और पोषक तत्वों के कारण पूरी दुनिया में इसकी मांग भी बहुत ही ज्यादा है। आइए पहले जान लेते हैं कश्मीरी लहसुन में मौजूद पोषक तत्व के बारे में। इस लहसुन में manganese, vitamin B one, vitamin B six, vitamin C, तांबा, सेलेनियम, फास्फोरस, एलिन और एलिनेज एंजाइम जैसे पोषक तत्व भरपूर मात्रा में होते हैं जो हमारे शरीर स्वास्थ्य के लिए बहुत ही जरूरी होते ही हैं। तो चलिए जान लेते हैं कि इस लहसुन को खाने से हम किस किस बीमारी से दूर रह सकते हैं। पहला, सर्दी खांसी और बलगम से। सर्दी खांसी और कफ की समस्या में कश्मीरी लहसुन का इस्तेमाल बहुत फायदेमंद माना जाता है। जिन लोगों को अक्सर जुकाम और सर्दी की समस्या होती है उन्हें कश्मीरी लहसुन का सेवन जरूर करना चाहिए। कश्मीरी लहसुन में मौजूद एलिन और एलिनेज एंजाइम इस समस्या में बहुत फायदेमंद होते हैं। जब लहसुन को कुचला या पीसा जाता है तो ये तत्व एलिसिन नामक शक्तिशाली यौगिक का निर्माण करते हैं जो सर्दी, खांसी और कफ आदि की समस्या में बहुत फायदेमंद माने जाते हैं। आप कश्मीरी लहसुन का सेवन खाने में मसाले के रूप में भी कर सकते हैं। सर्दी, खांसी या कफ की समस्या में आप कश्मीरी लहसुन को हल्का सा पीसकर उसे पानी में डालकर खा सकते हैं या आप इसे अपनी भोजन में शामिल कर सकते हैं। दूसरा, कैंसर से।
लहसुन में स्वाभाविक रूप से डायलिल ट्राइसल्फाइड नामक एक ऑर्गेनोसल्फर यौगिक होता है। यह शरीर के भीतर मौजूद कैंसर सेल्स को मारने में मदद करके कैंसर से लड़ने की क्षमता प्रदान करता है। यूनिवर्सिटी ऑफ नॉर्थ कैरोलिना के रिसर्चर्स ने अपने शोध में पाया है कि जो मरीज हिमालयन यानी कि कश्मीरी लहसुन का सेवन करते हैं, उनमें कैंसर होने की संभावना छियासठ से सड़सठ फीसदी कम हो जाती है। इस मामले में नेशनल कैंसर इंस्टीट्यूट का कहना है कि लहसुन के नियमित सेवन से विभिन्न प्रकार के कैंसर का खतरा 50 फीसदी तक कम हो जाता है। इसकी वजह है कि इसमें पाया जाने वाला सल्फर यौगिक यह शरीर में कैंसर सेल्स से लड़े में बहुत मददगार साबित होता है। तीसरे, हड्डियों की कमजोरी से पहाड़ी लहसुन या कश्मीरी लहसुन का सेवन हड्डियों के लिए बहुत फायदेमंद माना जाता है। कश्मीरी लहसुन में कैल्शियम की प्रचुर मात्रा होती है, जो हड्डियों के लिए बहुत ज़रूरी होता है। हड्डियों से जुड़ी कई समस्याओं में कश्मीरी लहसुन का सेवन बहुत फायदेमंद होता है। अगर आप जोड़ों में दर्द, हड्डियों की कमजोरी या हड्डियों से जुड़ी किसी दूसरी समस्या का सामना कर रहे हैं तो कश्मीरी लहसुन का सेवन कर सकते हैं। आप इसे नियमित रूप से अपनी डाइट में शामिल कर सकते हैं। चौथे, डायबिटीज से। कहने को तो डायबिटीज वालों के लिए एक से बढ़कर एक घरेलू नुस्खे हैं, जिन पर अगर अमल किया जाए तो इस बीमारी को कंट्रोल किया जा सकता है। लेकिन डायबिटीज में हिमालयन लहसुन कितना कारगर नुस्खा है, इस बारे में लोगों को कम ही जानकारी है। रिसर्चर्स ने पाया है कि अगर इस लहसुन की दो से तीन कलियों को नियमित रूप से खाया जाए तो ब्लड शुगर लेवल को कम करने और नियंत्रित करने में मदद मिलती है। पांचवें, हार्ट डिसीज और हाई ब्लड प्रेशर से। हिमालयन लहसुन दो तरह से हृदय रोग को ठीक करने में मदद करता है। एक तो यह शरीर में एलडीएल कोलेस्ट्रॉल और ट्राइग्लिसराइड को कम करता है। अध्ययनों के अनुसार लहसुन का सेवन करने वाले रोगियों में एलडीएल कोलेस्ट्रॉल और ट्राइग्लिसराइड 20% कम होते हैं। दूसरा, यह खून के घनत्व को कम करके प्लाक और क्लॉट को बनने से रोकता है। वैज्ञानिकों ने इस बात को माना है कि नियमित रूप से लहसुन का सेवन करने वाले मरीजों में ब्लड क्लॉट यानी कि खून के थक्के जमने का खतरा तिरासी प्रतिशत तक कम हो जाता है। छठे, बढ़ते कोलेस्ट्रॉल से कश्मीरी लहसुन का सेवन कोलेस्ट्रॉल का स्तर कम करने में फायदेमंद होता है। कई शोध और अध्ययन भी इस बात की पुष्टि करते हैं कि कश्मीरी लहसुन का सेवन शरीर में डीएल कोलेस्ट्रॉल और ट्राइग्लिसराइड को कम करने में उपयोगी होता है। गौरतलब हो कि शरीर में कोलेस्ट्रॉल का स्तर बढ़ने से रक्त संचरण में समस्या आती है। हाई कोलेस्ट्रॉल की परेशानी से जूझ रहे व्यक्ति इसका सेवन कर सकते हैं। हालांकि कश्मीरी लहसुन का सेवन करते समय मात्रा का ध्यान रखना चाहिए क्योंकि इसी तासीर गर्म होती है। तो साथियों, ये थी कश्मीरी लहसुन के कुछ फायदों की बात। अब बात इसके खाने के तरीके की आती है।
तो आप रोजाना सुबह खाली पेट इसकी दो कलियों का सेवन कर सकते हैं। पीछे बताई गई बीमारियों में इसका पूरा लाभ पाने के लिए इसे चबाकर खाना चाहिए। शुरुआत में इसका स्वाद आपको थोड़ा कड़वा लग सकता है, लेकिन धीरे-धीरे आदत बन जाने पर आप आसानी से इसका सेवन कर सकते हैं। आप कश्मीरी लहसुन को भोजन में मसाले के रूप में या इसकी चटनी, अचार बनाकर सेवन कर सकते हैं। कश्मीरी लहसुन की तासीर गर्म होती है और कुछ लोगों के लिए इसका सेवन फायदेमंद भी नहीं माना जाता है। तो साथियों, ये थी कश्मीरी लहसुन के फायदों की बात, लेकिन सावधान, इसके सेवन से पहले अपने चिकित्सक की राय जरूर ले लें। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक तथा शेयर करने के साथ साथ चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिए। डिस्क्लेमर, सलाह सहित वीडियो की यह सामग्री केवल आपके सामान्य ज्ञान के लिए ही इंटरनेट तथा अन्य स्रोतों से जुटाई गई है। यह किसी भी तरह से चिकित्सकीय सलाह नहीं है। सही और सटीक जानकारी के लिए आपको अपने डॉक्टर से परामर्श करना चाहिए। BRGKpedia इस जानकारी की सत्यता का कोई भी दावा नहीं करता है। वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद। नमस्ते।